नमस्कार स्वागते आपका डॉक्टर कॉलिंग कारिक्रम में और आपके साथ मैं हूं अंचली भंडारी दर्ध है तो दर्ध का कारण भी होगा यह कारण शरीरिक और मांसिक दोनों स्तर पर हो सकता है भावनात्मक स्तर पर ये दर्द क्रोद, अफसाद, मूर बदलने या फिर चड़-चड़े पन के रूप में भी देखा जा सकता है शरीर में दर्द की तीवरता अलग-अलग वेक्तियों में अलग-अलग हो सकती है आज हम बात करेंगे कूले और घुटने के दर्द के बारे में हड़ी और जोड़ों का दर्द बहुत तक्लीव दे नहीं हो सकता है और हड़ी और जोड़ों की विमारियों से झुड़े और चलते फित्रत में परिशानी होनी और इसमें से कुछ जो समस्याओं के लिए सर्जरी की आवश्रक्ता भी होती है अक्सर ओफिस में जादा देर बैटे रहने से कमर में दर्द होने लगता है वहीं कई बार बढ़ती उम्र में घुटने के दर्द का सामना भी करना पड़ता है इसको लेकर आज चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में श्रिबाला जी एक्शन मेडिकल इंस्टिट्यूट से वरिष्ट पूला और घुटना रोग विश्यग है डॉक्टर धर्मेश खत्री जी सर्थ बहुत-बहुत स्वागत है आपका और अगर इसका किसी तरीके से निग्लिजेंस किया जाए तो फिर कितना जादा खतरनाक हो सकता है देखिए गुटनों का दर्थ जो है वो सबसे जादा common cause जो गुटनों के दर्थ का है तो उन्हें उसे नजर अंदाज नहीं करना चाहिए उसका एक्सरे होना चाहिए देखने के लिए कि किस तेज का आर्थराइटिस है गुटने में किस कितनी का आटिलेज घिसी है और उसके हिसाब से उसका treatment की शुरुआत होनी चाहिए अगर हम इसको सही समय पर नहीं करेंगे इसका treatment तो यह जो है गुटने का arthritis जो है बढ़ता जाएगा और धीर धीरे मरीज के लिए चलना फिरना मुश्किल हो जाता है मरीज का पैर में तेड़ापन आता है जिसके वएसे उसकी चाल बदल जाती है चाल बदलने की वएसे कमर पे जोर पड़ता है जिसके वएसे कमर में भी दर्द शुरू हो जाता है कुछ सालों बाद लेकिन यहां पर सवाल ये भी उठता है कि आकर वजह क्या कुछ हो सकती है बढ़ती उम्र आपने इसका जिक्र किया लेकिन आजकल की जो लाइफस्टाइल है उसमें बहुत कम उम्र वाले लोगों में भी देखा जाता है कि घुटने के दर्द की जो समस्या है वो काफी आम हो गर्सेता dif are क्योंकि आज जो हम खाना खाताए जो हमारे न्यूटरिशशन भी चेंज हुए है पहले के मुकाबले से आज की एकीडिक केूशम में डिफिशनसनी और कैल्kommen radi कि इसके अलावा मोटा पा एक ऐसा कारण है जिसके वह जल्दी घुटने घिज जाते हैं जो लोगों का वेट जादा होता है वजन जादा होता है उनमें गुटना जाए जाए जल्दी घिजता है क्योंकि जोड़ जादा पड़ता है उसी तरीके से वाइटे मीज गिडिवीटेंथ उसी हमने ऩाया करता है तो कहीं लोग घबरा जाती हैं कि आखिर इसका कोई साइड टो नहीं है लेकिन मैं आपसे जानना चाहूंगी कि क्या कुछ साफधानिया बरतनी चाहिए अगर किसी का नी रिप्लेस्मेंट हुआ है और डॉक्टर ने उसे प्रोस्क्राइब किया कि आपको नी रिप्लेस्में बहुत ही सक्सेस्फुल सर्जरी है अगर हम सौ लोगों का इलाज करते हैं तो मैं कहूंगा कि 95-90% लोग ऑपरेशन के बार में खुश रहते हैं जी कॉम्प्लेकेशन का रेट बहुत कम है हजारों में से किसी एक को कुछ कॉम्प्लेकेशन होने का रिस्क रहता है तो उस त बहुत है कि उनको गुटने के रिप्लेस्मेंट की जरूवत है क्या उनको सही में जरूवत है क्या गुटना एक्सरे में उतना खराब है जिटना की जरूवत है पहली बात और दूसरी बात यह है कि पेशन को जो दर्द हो रहा है पर गुटने में हो रहा है कई बार क्या हो कि जिनका गुटना तो काफी खराब एक्सरे में लेकिन उनको चलने में उतना दर्द नहीं है तो यह ऐसे पेशंट है कि जिन बिल्कुल आगे बढ़ते हमारे कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं सुनील अगरवाल जी हैं कॉलकाता से हमारे साथ जुड़े हैं जी सुनील जी आप अपने सवाल पूछे मेरी मदर की उमर 82 यर ओल्ड है जाल भर पहले तक वो आथ में लाखी लेकर चल पाती थी तुम्तु अभी वो खड़े भी नहीं हो पाती क्वालेट या बाप्रूम भी नहीं जा पाती तो उसके लिए क्या चिया जाए देखने के लिए कि वो चल क्यों नहीं पा रही है क्य हमें नस दबरी है जिसके वएसे मास पीशे काम नहीं कर रही है उस वएसे नहीं चल पा रही है जब तक हम इस चीच को फूरा डिटेल में एवालेट नहीं कर लेते जांच नहीं कर लेते तक यह कहना बहुत मुश्किल है कि इसका ट्रीटमेंट हम कैसे आगे बढ़ाएंग अगर हमें यह लगता है जांच के वाद कि घृट्नों के दर्थ की वएसे वो चलन नहीं पा रही है गृटने बहुत ज़ादा घिज गए तो फिर डबेटली हम घृटनों बहुतनों का ट्रीक्मेंट कर सकते हैं गृटनों का रिप्लेस्मेंट अगर बहुत जादा घर उमर की बात नहीं है लेकिन आफकोर्स सर्जरी करने के पहले हम च्ट करेंगे कि वह सबसेढ़े हमँए देखने के यह चल क्यों कि बहुत जरूरी हो जाता है कि मरीज की जो मेडिकल हिस्ट्री है उसे समझ लिया जाए उसके बाद आगे कुछ किया जा सकता है और हम दर्शकों से भी यह कह रहे हैं कि आपके भी अगर कोई इसी की तरीके सवाल है फूले या फिर जोड़ों से जुड़ी कोई भी समस्या से जुड़े सवाल है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं नंबर्स आपके टेलिशन स्क्रीन पर फ्लैश हो क्या चाहिए प्रीश यह प्रूसीजर सेम रहता है अगर घुटने के ऑपरेशन के बाद में अगर और दर्द उठ रहा है तो हमें दुखारा से वही चेक अप करना है कि वही प्रॉड्लम गुटनों के विए से हैं तो क्यों हो रहा है मतलब इन दे सेंस कि मोई मास पेशा हो गई है एज के साथ या घुटने जो रिप्लेस हुआ है उसके अंदर कोई पॉल्लम आ रही है उसका हम जांच करते हैं लेकि ऐसा है कि जो घुटना हम रिप्लेस करते हैं उसकी डेफिनेट लाइफ होती है बिलकुल 15 साल 20 साल उसके बाद डेफिनेटली जाधर मरीदों में घुटना फेल होता है 25-25 साल के बाद में हलाकि जाधा तर जो घुटने बादने का ऑपरेशन हम करते हैं वो 60-70 की उमर के बीच के मरीदों करते हैं तो इसलिए जाधा तर मरीदों को दुबारा ऑपरेशन की जरूत नहीं बढ़ती है बिलकुल जब किसी मरीद का बायर किस एकस ड्रेशन हो गया घुटने के आसपास फ्रेक्चर हो गया तो उनको ढुक्रों की जरुत पढ़ती है जिटना की प्राइमरी ऑपरेशन होता है और पेशन्ट को निजात मिल जाते हैं अपने दर्द से मैंनि कई लोगों को यह कहते सुना है कि जब वो घुटने को आवाज आना, खासकर यंग लोगों में कोई अगर 20-25 साल का है, उसके अगर घुटनों में या किसी ओर जोड में आवाज आती है, तो उसमें कोई घवराने वाली बात नहीं है, यह बहुत कॉमन है, एक्चली हमारे घुटने के अंदर फ्लूइड होता है, जब हम घुटना बेंड करते हैं, तो फ्लूइड एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट में मूह करता है, जिसके वह आवाज आती है, तक तक की, उसमें कोई चिंदा की बात नहीं है, लेकिन अगर आवाज के साथ अगर दर्द भी होता है, चलने में या गुटना मोरने में, तब फिर डेफिनेटली हमें इसको एवालियर्ट करना है, इसको चेक करना है कि किस वह से प्रॉब्लम हो रही है, जिसरीव आवाज के लिए घखरानी के वात नहीं है, हमार सते कॉलर जुड़ गए हैं, विरेंदर हैं, हरियाना से, अपना सवाल पूछी आप, मेरे ने में प्र होता है और पाओं के जो इउटे, वहां पर भी डडर जाता है? लख्ता है, जे कि आप गुटनों में आपके डर ज़्याना है यह आप ज़िए जिब चलते है किसमें कि मैं रनात को आपको हम रिषाता हो इसना से, नहीं में आधा ठकान मैहसूस करता है जिब चलते हैं अग जब चलते हैं तब घुटनों में दर्द मेंसूस होता है कि इस वह था कितना दर्द है कितना चल पाते हैं आप विए जबाने चलता है तो पर दर्द जबता है और अब आराम करता हूं जब इन अगुत्वों में दर्द परेता है एक इसा है कि गुटनों का एक्सरे करा करा के देख लेंगे गुटनों का एक्सरे होना चीए एक्सरे से पता चलेगा कि गुटने में कितनी काटेलेज बची है अगर गुटनों में कोई भी काटेलेज बची नहीं हो जैसे आप बता रहे हैं कि 300-400 मिल्टर चलने पर ही आपको दिक्कत होती है तो इसका मतलब है कि आपका काफी एडवांस स्टेज का आर्थ्राइडिस है गुटना काफी जादा घिस गया आपका इसमें मुझे ऐसा लगता है कि जैसे आपको आपको जरूरत पड़ेगी घुटना वदनने का उपरिशन होता है उसकी जरूरत पड़ेगी आपको यह कह रहे हैं आराम करने करते वक्त भी इनको दर्द होता है जीक है बिलकुल इसक अगर आपकी शुगर कंट्रोल में है ठीक है ना दवायों से कंट्रोल में रहती है शुगर और आपका हाट का एक चीज होता है जिसे हम ejection fraction कहते है कि वो दिखाता है कि हाट आपका कितना प्रतिशेत काम कर रहा है अगर ejection fraction जो है आपका हाट का 40-45 के ऊपर है तो आपकी घुटने का operation हो सकता है चली उमीद करते हैं मोती राम जी आपके सवालों का जो जवाब है वो आपको मिल गया होगा शुगर की इन्होंने प्रॉब्लम बताई है और ऐसे कई मरीज है क्योंकि शुगर की वैसे मैंने सुना है कि कई बार जो सबसे जादा जो असर है वो घुटनों पे जो हड़ियो के लिए अगर शुगर का मरीज है तो हम उसका दिन में तीन या चारव जो की खाव भरने के लिए बहुत जरूरी है कि शुगर लेबल कंट्रोल में होने जी एक कॉलर हमासा सिवान बहार से जोड़गा है इंमरोश खान जी आप अपना सवाल सवाल पूछिए इम्रोस खान जी अपना चलिए लगता है संपरकुन से टूड़ किया है और चलिए दर्शकों को हम ये बता दें कि आपके भी सवाल हैं अगर जोडों के दर्ट से जोड़े हुए या कूले के दर्ट से जोड़े हुए तो आप जरूर हमें कॉल कीजिए और अपना सवाल जो है आप दॉक्टर धर्मेश खतरी जी से पूछ सकते हैं दॉक्टर धर्मेश महिलाओं की बात ले लेते हैं अगर महिलाओं की बात करें जोडों के दर्ट के समस्या महिलाओं में भी काफी हद तक देके जा सकती हैं लेकिन इसके कारण यहाँ पर क्या क्योंकि हम देखते हैं अधिकतर 30 से उपर की जो महिलाएं होती है तब जादा ये चीज़ें जो होती है वो शुरू हो जाती है क्या में फेक्टर क्योंकि हार्मोनल चेंजिस जो होते हैं एकॉर्डिंग टू मेल फीमेल में जादा होते हैं ऐसे में कितना जादा और क्या कुछ जरूर चीजें होती है जो एफेक्ट करती हैं फीमेल की बॉड़िए जो होता है मतलब हड्यों की कमज़ोरी जो है बिल्कुल वो डेफिनेटली ज्यादा देखी जाती है मेल्स के मुका इसके अलावा क्योंकि लेडी जो है घर से बाहर कम निकलती है तो सुन एक्सपोजर जो है सुन लाइट से जो एक्सपोजर है वह बहुत कम होता है जिसके वैसे वायसे वायसे वायमिन D की डेफिशन से उनमें देखी जाती है यह दो कारण है कि जिनके वैसे घुटनों का दर्द कमर का दर्द कूलों का दर्द यह फीमेल जादा कॉमनली पाया जाता है अस कंपेर्टू मेल्स और जहां तक मैं यहां तक काहूंगा कि अगर हम सौ गुटनों के अपरेशन करते हैं तो उसमें 70 लोग में 70 जो है वह फिमेल सोती है और तीस से जो मेल्स होता है बिलक जोप्सरा में से हैं मेरी बाइफ है हमेरा 47 एर उनके गुटने में है ना दर्द रहता है डोक्तर को दिखाया वो केते हैं आपके जो गुटना है ना एक अटी में जैप हो गया कैसे ठीक है कितना पेंकिलर कितना लेना पड़ता हैं खुलती है वह है कि डेःते तो झुलती है कम करती है ऐसा है कि हमें सबसे पहले उनका एकसरे देखना होगा एकसरे में पता जालेगा कि स्टेज कोन सी ऐघ्षराटिसगे अगर mentre ख़र रीघ्षाव diabetes गी तो दवाई और injection आते हैं जिन से मैनेज किया जा सकता है बहुत सी बार एक छोटा operation होता है जिसमें की हड़ी को काट के सीधा किया जाता है जिससे की जो घुटने का जोर वजन शरी का जो घुटने में पड़ रहा है उसका distribution equal distribution हो जाता है जिसके वैसे दर्द में रिलीफ मिलता है अगर एक सरे के अंदर हमें लगए कि stage 4 आर्थ्राइटी से घुटना बहुत ही जादा खराब हो गया तो फिर इसका operation होना चाहिए नी तो अजयों है चाहिए हमारसा तक और जोड़ गए है परिशी है बिवानि के ठीते आप अपना सवाल वर our energy itasabar पूछी अपना तो अड़न झी पारए आफ़मे ऊड़र तो इसा सुदान जो गए है सुल्तान जीदी आप अपना सवाल पूछी है पब। जी अपना सवाल पूछी आप अपना क्या परिशानी है कब से कब से परिशानी है जी मैं तो तीन साल होगे खाकता रही जी देखिए डिस्क में अगर पावलम है तो आपका MRI वगरे कुछ हुआ है कमर का हाँ जी हो रहा है जी वो भी हो रहा है एक्स रेवी हो रहा है सारी चीज़ ओड़ी जी तो आपको किसी ने क्या बताया हुआ इंजेक्शन वगरे कुछ बताया है कमर में ऑपरेशन के लिए बताया है क्या बताया है आज जी मैं बड़े बड़े डास्त्रा रगई जी कोई सुरक्षिद बता देवा है कोई नूब कह दे जी प्रेशन ठीक नहीं है चलि एक और कॉलर मारसा जुड़ गएे तेविंद्र हैं हर्याना थेजी देविंद्र जी आप अपने सवाल पूछी अब अब नश्कार जिस अब शर्टाट जी मुझा या रहा हु तो मैं अपनी पीज़डी इचने क्राए को प्लोग्रम प्लोग्रम सीदेख रहां हूं दाएं आखा राहे हूं तो सर्व करें भी पैकेज है इसका ये गोटे का क्रोएश में नया गोटा प्रजेगा तो इसका पैकेज ताहरे थे नया गोटे में रस्त कहरें दुआ दिया दस दिन की आहां तो नया पैकेज किस तरह कहां से अपरेशन करवाएं आप से कुछ लैस मिल जे डेड़ लाखर प नहीं है वह अपरिशन में देड़ से 2 लाखर के करीब खर्चा आता है यह आपको अपनी सहुलियत देखनी है कि कहां पहें आपको सूट करता है काौन सा होस्पडल कहां पर रहते है गहां पर आपका बागी का इंतजाम हो सकता है इसके बढ़र करेगा अपाला ये एक्शन बहुत बहुत शुक्रिया दॉक्टर धर्मेश कत्री जी आप सूडियो में आया और हमारे दर्शकों को बेहतर जानकारी इस विश्य को ले कर दी है और जैसा कि हम हमेशा कहते हैं कि बिमारी कोई भी हो आप खुड डॉक्टर मत बनिये अपना इलाज जो है आप सही जो डॉक्टर है आप उसी से करवाई और चलिए इसे के साथ डॉक्टर कॉलिंग में आज के लिए बस इतना ही आप बने रही है जनुता टीवी के साथ नमस् अग्या पुक्टर में पुडेवार इसे कर दो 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 झासे कर दो में है आप सही जो है और यहारे यहारे सिक्टर में प्रीग करदाने अपना है आप सही जो है